अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का टॉपिक टू में देखेंगे कि जो हमारे पास रिसर्च बेस्ड मेथड्स मौजूद हैं रीड अलाउड करने के, उसमें टेक्स्ट टॉक के बारे में हमें मज़ीद और क्या जानना ज़रूरी है। जब हम बहुत छोटे बच्चों के साथ इंटरेक्शन कर रहे होते हैं और उनके लिए कहानियों को चूज़ करते हैं, कहानियों में से वोकैबुलरी को पहले ही पिन पॉइंट कर लेते हैं, जो हमारा प्रॉपर इंटेंशन होता है कि बच्चों को ये वोकैबुलरी हमने सिखानी ही सिखानी है, इसके मायने उन्हें जाननी ही है क्योंकि उन्होंने इसको आगे यूज़ करना है और इसको हमने पैसिवली नहीं सिखाना, हमने एक्टिवली सिखाना है ताकि बच्चे एक्टिविटीज़ में और कन्वर्सेशन में और अपनी डिफरेंट किस्म के जो आप उनको असाइनमेंट्स दे रही हैं उनके साथ आप काम कर रही हैं उसमें वो उसको इस्तेमाल करें। आ, इस केस के अंदर स्पेशली प्री स्कूलर्स के साथ और छोटे बच्चों के साथ जो अहम चीज़ आती है वो ये आती है कि बच्चे आपसे पूछते हैं कि इस डिफ़िकल्ट वर्ड का क्या मीनिंग है या इस टर्म को आप एक्सप्लेन करें मज़ीद बेहतर तरीके से ताकि बच्चों को समझ आ सके। अब बच्चों को समझाने के लिए ज़रूरी है कि जो जो डेफिनेशन आपने ऑप्ट की है आ, वो डेफिनेटली चाइल्ड फ्रेंडली हो, उसमें उतने ज़्यादा मुश्किल अल्फाज ना हों जितनी मुश्किल टर्म है कि बच्चे वो समझ ही ना सकें कि आपने क्या बोला, या डेफिनेशन को आप एडवांस लेवल पे जाके ना समझाएं कि जो बच्चों की जो कॉग्निटिव एबिलिटीज़ है वो उनसे बाहर हो। ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब आप मुश्किल टर्म्स लेते हैं। फॉर एग्जांपल फोटोसिंथेसिस ले रहे हैं, आ, आप फोटोसिंथेसिस को जाके गूगल करते हैं या आप एक अच्छी डिक्शनरी से उसके मीनिंग फाइंड आउट करना चाहते हैं, उसका कॉन्सेप्ट समझते हैं और बच्चों को एक्सप्लेन करते हैं। डेफिनेटली जो आपकी गूगल के ऊपर जो डिक्शनरीज मौजूद हैं या आपके पास जो एडवांस रिसोर्सेज मौजूद हैं वो एडवांस स्टूडेंट्स के लिए हैं, वो बच्चों के लिए नहीं है। या आप बच्चों को बताना चाहते हैं कि कोइंसिडेंस का क्या मतलब है आ, या अवॉइड करने का क्या मीनिंग है, आ, तो इनके मीनिंग जब आप डिक्शनरी से देखेंगे तो आपको मुश्किल ही मिलेंगे। इसकी एक्सप्लेनेशन एडल्ट के लिए की जाती है, बच्चों के लिए उसके अंदर मौजूद नहीं होती। एक तरीका आपको बैक ने ये बताया है कि इसका एक अच्छे तरीक़ेकार ये है कि आप वो डेफिनेशंस खुद डेवलप करें, उसके मीनिंग खुद लिखें और ताकि वो मीनिंग ऐसे मीनिंग हो जो चाइल्ड फ्रेंडली हो। अब हम कैसे डेफिनेशन लिखें, हम खुद कैसे उसके मीनिंग को डिवाइस आउट करें या एक्सप्लेन करें या उसको हम अडॉप्ट करें जो बच्चों के मेंटल लेवल के मुताबिक हो, उन बच्चों के जो आपके पास मौजूद हैं जो तीन से आठ साल के बच्चे हैं। इसका तरीक़ेकार बैक ने जो हमें दिया है वो ये है। डेफिनेशन को सूटेबली एक्सप्लेन करने के लिए ज़रूरी है कि आप कुछ कॉमन टर्मिनोलॉजीज़ जो हैं जो आप उनको पढ़ाने जा रहे हैं उसको अपने दिमाग में लेकर आएँ और उसको आप एक तरीके से डिफ़ाइन करना शुरू करें। सबसे पहले आप ये पूछें कि अपने आप से सवाल करें कि मैं इस वर्ड को क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ या ये वर्ड इस किताब में क्यों इस्तेमाल किया गया है, ताकि उसकी एक चाइल्ड फ्रेंडली डेफिनेशन भी आपके दिमाग में आना शुरू हो जाएगी।
नंबर टू, जब आपके सामने एक डेफिनेशन आ जाए, आपके दिमाग में एक डेफिनेशन आ जाए कि मैं इस वर्ड को क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप उसका एक कॉन्टेक्स्ट बनाएंगे, उसका एक जवाब सोचेंगे जो आप बच्चों को देंगे। फिर आपने ये सोचना है कि why do we have this word, यही वर्ड क्यों हमने इस्तेमाल किया, ये वर्ड है क्यों, इसका मायने क्या है, इससे मिलते जुलते जो वर्ड्स हैं उनके मायने इससे कैसे डिफरेंट हैं, ताकि आपकी अटेंशन फोकस रहे कि जो वर्ड आप बच्चे को सिखाने जा रहे हैं उसका वही मीनिंग आप बताएं जो उसका सेंट्रल मीनिंग है, ना कि आप उसके और ऐसे मीनिंग्स बता दें जो कि उसका सेंट्रल मीनिंग नहीं है। नंबर थ्री, आप कुछ अपने एक्सप्लेनेशन के अंदर जो चीज़ें ऐड कर सकते हैं वो है समथिंग और समवन, ताकि आपका जुमला बेहतर बन सके, आप बेहतर तरीके से डिस्क्राइब कर सकें। हमारे पास दो एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। पहला वर्ड है हमारे पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। अब आप देखें आ, टीचर ने इसको कैसे डेवलप किया है, अपनी डेफिनेशन बताई है, बनाई है ताकि वो बच्चों को बता सके। Something that is extraordinary is exceedingly special, unusual and और out of the ordinary. So इसका मतलब है वो चीज़ जो ऑर्डिनरी नहीं होती वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होती है, वो चीज़ जो स्पेशल होती है, जो यूनिक होती है, आ, वो हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कह सकते हैं। टीचर इसमें एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। दूसरी एग्जाम्पल हमारे सामने ड्राउजीनेस की। ड्राउजीनेस क्या है? अगर आप बच्चे पूछते हैं, टीचर कैसी डेफिनेशन बताएगा जो बच्चों से रिलेट कर सके। ये एक ऐसी फीलिंग है जिसके अंदर इंसान जो है आ, वो सोने ही वाला होता है और उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि वो अपनी आँखों को खुला रखे और अपनी अटेंशन दे सके। और आँखों को खुला रखना इसलिए मुश्किल हो जाता है क्योंकि हमें शदीद नींद आ रही होती है और अब बस हम गिर के सोने ही वाले होते हैं। तो ये एक ऐसी डेफिनेशन है जो बच्चों को आसानी से समझ आ सकती है। अगर आप इस डेफिनेशन को डिक्शनरी में जाके देखेंगे इसके मीनिंग को, या किसी एडवांस लेवल के सॉफ्टवेयर पे चेकआउट करेंगे तो इसकी बहुत ही इंटरेस्टिंग और मुश्किल मीनिंग भी निकल आएगा और एडवांस लेवल की एक्सप्लेनेशन निकलेगी। टीचर्स के लिए ज़रूरी है कि वो उसको पढ़ने के बाद बच्चों के लेवल के मुताबिक इसको अडॉप्ट करें, इसको खुद डेवलप करें।